Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Reasoning के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैं वही क्वेश्चन कराता हूं जो सेट पैटर्न के क्वेश्चन होते हैं, एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, यदि एम का अर्थ प्लस, एन का अर्थ माइनस और पी का अर्थ गुणा हो तो इस पूरी सीरीज का आंसर आपसे पूछा गया है क्या होगा। ये पूरी सीरीज आपकी किसके बराबर होगी, और ये क्वेश्चन बीडीओ 2016 में पूछा गया था। क्लियर दोस्तों, बहुत सिंपल क्वेश्चन। देखिए 15 दिया गया है, आप यहाँ पर क्या करेंगे, 15 लिख लीजिए। अब यहाँ पर क्या है, एन, एन को क्या लिखा गया है, माइनस। एन का अर्थ क्या है दोस्तों, माइनस, तो एन की जगह हम माइनस ले लेंगे। अब क्या दिया गया है, 10, 10 ले लिया। पी आ गया, पी का अर्थ क्या है, गुणा, तो आप गुणा ले लेंगे। फिर क्या दे रखा है, 3, 3 ले लिया। एम का अर्थ क्या है दोस्तों, एम का अर्थ है प्लस, तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा। 5 दे रखा है, फिर से पी आ गया, पी का अर्थ क्या है, गुणा, तो आप गुणा लिख देंगे। अंत में क्या दिया गया है, 4, और ये पूरी सीरीज किसके बराबर है ये आपसे पूछा गया है। क्लियर दोस्तों। अब देखिए, अब मैं आपको इसमें एक चीज़ बताता हूँ। मैंने आपको बताया था BODMAS, BODMAS के अकॉर्डिंग आप इसे सॉल्व करेंगे दोस्तों। क्लियर है, BODMAS के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे। BODMAS का क्या नियम था वो मैं आपको बता चुका हूं। यदि आपने BODMAS का वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से देख लेना। क्लियर है। यदि आप इस सवाल को डायरेक्टली कर देते हैं, 15 में से माइनस कर दिया 10, 5 बचेगा, फिर 5 का मल्टीप्लाई 3 से 15, फिर 15 में 5 जोड़ो 20 आ जाएगा, फिर 20 का मल्टीप्लाई 4 से कर दो कितना आ जाएगा, 80 आ जाएगा। 80 तो ऑप्शन में भी नहीं दे रखा है। ऐसे सॉल्व नहीं करते हैं दोस्तों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं BODMAS के अकॉर्डिंग। क्लियर है। तो ये BODMAS के नियम में क्या है, पहले क्या दे रखा है, गुणा, तो सबसे पहले गुणा सॉल्व करेंगे। माइनस भी सॉल्व नहीं करना है, प्लस भी सॉल्व नहीं करना है। क्लियर है। गुणा दे रखा है, सबसे पहले गुणा को सॉल्व करेंगे। क्लियर है, तो कर लेते हैं। 15 ऐसे ही रहेगा, माइनस का रहेगा। अब पहले गुणा दे रखा है तो गुणा को सॉल्व करेंगे। 10 का मल्टीप्लाई 3 से, ये गुणा दे रखा है इतना, 10 का मल्टीप्लाई 3 से तो कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। यहाँ पर कितना आ गया, 30 आ गया। सॉल्व हो गया, प्लस का साइन है, प्लस ले लेंगे। अब 5 का 4 का आपको क्या दे रखा, गुणा, तो इसे सॉल्व करेंगे पहले। 5 चौके कितना आ जाएगा, 20 आ जाएगा। कर लिया। अब गुणा के बाद में क्या सॉल्व होता है दोस्तों, प्लस, तो प्लस का 15 है, प्लस का 20 है, कितना हो गया, 35 हो गया। अब माइनस का कितना है आपके पास, 30। अंत में क्या सॉल्व होता है, माइनस। 35 में से माइनस कर दो 30 को, क्या बचेगा दोस्तों आपके पास, 5 बचेगा। यही आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है। यदि इसमें डिवाइड भी दिया जाता तो सबसे पहले डिवाइड सॉल्व होता, उसके बाद गुणा, उसके बाद प्लस, लास्ट में माइनस। क्लियर दोस्तों। BODMAS का नियम नहीं जानते हो तो मैंने वीडियो बना दिया है, यदि आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा दोस्तों, वहां से देख लेना। क्लियर है। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन आपका, यदि जीरो वन टू थ्री और ये कहाँ तक जा रहा है, नाइन तक जा रहा है, इसको क्या लिखा गया है, ए बी सी डी और ये जेड तक लिखा गया है। क्लियर है, के रूप में लिखा जाता है, तो ये कितने के बराबर होगा आपको ये ज्ञात करना है। क्लियर है, सबसे पहले इसे देख लेते हैं, जीरो से लेकर कहाँ तक लिखा गया है, जीरो से लेकर नौ तक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। क्लियर है, नौ तक लिखा गया है। यहाँ क्या से स्टार्ट किया गया है, ए से, तो ए जीरो का क्या लिखा गया है यहाँ पर, ए जीरो को ए लिखा गया है, वन को बी लिखा गया है, इसको C D E F G H I J, J तक ही तो दे रखा है, तो नाइन को यहाँ पर जे लिखा गया है। क्लियर दोस्तों, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब देखिए आगे कैसे सॉल्व करना है। देखिए दोस्तों, आपको सॉल्व करनी है ये वाली सीरीज। क्लियर है, ये तो आपने जैसा दिया गया है वैसा लिख लिया, लेकिन सॉल्व आपको ये वाली सीरीज करनी है। क्लियर है, सबसे पहले डी दिया गया है, डी को कितना लिखा गया है, डी को लिखा गया है तीन, तो आप यहाँ पर डी को तीन लिख लेंगे। सी को कितना लिखा गया है, सी को लिखा गया है दो, तो दो लिख लेंगे। मल्टीप्लाई का साइन है तो आप मल्टीप्लाई लगा लीजिए। एफ दिया गया है, एफ को कितना लिखा गया है दोस्तों, एफ को लिखा गया है पाँच, तो आप यहाँ पर पाँच लिख लीजिए। फिर क्या साइन है, माइनस का, माइनस लगा लिया, इंटू आगे। बी को कितना दिया गया है, बी को वन लिखा है तो वन लिख लीजिए। एफ को कितना लिखा गया है, एफ को फाइव लिखा गया है तो फाइव लिख लीजिए। माइनस का साइन है, माइनस लगा लिया। डी को कितना लिखा गया है, डी को तीन लिखा गया है तो तीन लिख लीजिए, ब्रैकेट कर दीजिए वन। मल्टीप्लाई में डी को कितना लिखा गया है, डी को तीन, तीन लिख लिया। जो लिखा गया है बिल्कुल उसी के अनुसार हम चल रहे हैं, अलग से कुछ भी नहीं। अब देखिए यहाँ क्या है, बत्तीस है, यहाँ कितना है, पाँच है। बत्तीस का पाँच से मल्टीप्लाई कर दो कितना हो जाएगा, एक सौ साठ हो जाएगा। क्लियर, यहाँ क्या है, माइनस, तो माइनस का साइन ले लेंगे। पंद्रह में से तीन को आप घटा दीजिए, कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। मल्टीप्लाई में लास्ट में कितना बचा दोस्तों, ये बचा आपके पास तीन। क्लियर है, अब देखिए यहाँ कितना है, एक सौ साठ है माइनस, पहले क्या सॉल्व होगा, मल्टीप्लाई, तो बारह का मल्टीप्लाई तीन से कर दो कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा। क्लियर है, अब एक सौ साठ में से आप छत्तीस को घटा दीजिए, एक सौ साठ में से छत्तीस को घटा देंगे कितना बचेगा दोस्तों, ये बचेगा आपके पास एक सौ चौबीस। क्लियर है, एक सौ चौबीस बचा, लेकिन एक सौ चौबीस तो आंसर में नहीं दे रखा है, कोई बात नहीं। अब देखिए एक को क्या लिखा गया है, एक को लिखा गया है बी, एक को बी लिखा गया है। दो को क्या लिखा गया है, दो को लिखा गया है सी, सी लिखा गया है। चार है, चार को क्या लिखा गया है दोस्तों, चार को लिखा गया है ई, तो यही आपका आंसर हो जाएगा B C E. Option check करेंगे, बी सी ई पहले ही ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर है, देखिए एक सौ साठ में से छत्तीस को माइनस किया, क्या आया एक सौ चौबीस। मैं यहाँ क्लियर करता हूँ, एक सौ चौबीस आया है। अब एक को क्या लिखा गया है, एक को बी लिखा गया है, एक को बी, और दो को क्या लिखा गया है सी, दो को सी लिखा गया है, और आपको चार को क्या लिखा गया है ई, चार को ई लिखा गया है। एक को बी, दो को सी, चार को ई, तो बी सी ई आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
क्लियर दोस्तों? और ये वाला क्वेश्चन दोस्तों आपको मैं बता दूं, SSC 2015 में पूछा था। SSC 2015 में ये वाला क्वेश्चन आया था दोस्तों। क्लियर है? तो मैं वही क्वेश्चन कराता हूँ जो पूछे गए क्वेश्चन है एग्जाम में। क्लियर दोस्तों? उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि सिक्स स्टार थ्री बराबर तेरह, फाइव स्टार बीस बराबर छियानवे, ग्यारह स्टार सात बराबर सड़सठ हो तो उन्नीस स्टार ग्यारह बराबर क्या होगा? दिल्ली पुलिस 2012 में ये क्वेश्चन पूछा था। क्लियर दोस्तों? जो सीरीज यहाँ बनेगी वही यहाँ पर बनेगी, वही यहाँ पर और वही यहाँ पर बनेगी। क्लियर है? तो सबसे पहले देख लेते हैं ये वाला। देखिए यहाँ पर क्या दिया गया है, सिक्स स्टार थ्री बराबर कितना दिया गया है, तेरह दिया गया है। क्लियर दोस्तों? अब देखिए यहाँ पर सिक्स है और यहाँ पर क्या है, स्टार। स्टार की जगह दोस्तों क्या ले सकते हैं आप, गुणा ले सकते हैं। कोई भी साइन ले लीजिए अपनी तरफ से, चाहे भाग का, चाहे माइनस का, चाहे प्लस का, चाहे गुणा का, आपको ये वाली संख्या लानी होती है। क्लियर दोस्तों? ये वाली कैसे लाएंगे, आपको दिमाग लगाना है। इसीलिए तो ये वाली सीरीज दी जाती है एग्जाम में। स्टूडेंट का दिमाग चेक किया जाता है कि वो कितना कहाँ तक सोच सकता है और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकता है या नहीं। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पर तीन दिया गया है, आप तीन को क्या लिख सकते हैं, तीन को देखिए आप क्या लिख सकते हैं, टू प्लस वन लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? तीन को आप टू प्लस वन लिख सकते हैं, बराबर कितना दे रखा है, तेरह दे रखा है। क्लियर दोस्तों बात? आप देखिए छः का मल्टीप्लाई दो से हो जाएगा, छः का मल्टीप्लाई दो से कितना हो जाएगा, बारह। पहले मल्टीप्लाई सॉल्व करेंगे BODMAS के नियम से, कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, और बारह में आप एक ही जोड़ दो ये वाला तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तेरह हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा ये वाला। बात समझ में आ गई? क्लियर दोस्तों? इधर भी तेरह हो गया, इधर भी तेरह। इस तीन को आपने क्या किया है, टू प्लस वन लिख दिया है और स्टार की जगह पे गुणा ले लिया है। अब यही ट्रिक दोस्तों आप इसमें लगाइए। क्लियर है? पाँच है, स्टार की जगह पे आप गुणा का साइन लेंगे। क्लियर है? बीस को क्या लिख सकते हैं, उन्नीस प्लस वन लिख सकते हैं, बराबर का नाइन्टी सिक्स है। क्लियर दोस्तों? अब उन्नीस पंजे कितना होता है, उन्नीस पंजे पचानवे होता है, तो आप यहाँ पर कितना लिख लेंगे, पचानवे। इसमें प्लस वन का जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा। बात समझ में आ गई दोस्तों? क्या सीरीज बन रही है समझ में आ रहा है? यहाँ कितना दे रखा है, ग्यारह, ग्यारह ले लीजिए, मल्टीप्लाई ले लीजिए और सात की जगह क्या लिख सकते हैं आप, सिक्स प्लस वन लिख सकते हैं, बराबर कितना है, सड़सठ है। क्लियर है दोस्तों? अब ग्यारह छिक्के छियासठ होता है, क्लियर है, प्लस वन कर देंगे, कितना हो जाएगा, सड़सठ मिल जाएगा कि नहीं मिल जाएगा दोस्तों? मिल गया। अब यही सीरीज इसमें बना दीजिए, क्या दे रखा है, उन्नीस, स्टार की जगह क्या साइन लेंगे, गुणा का, और आप ग्यारह को क्या लिख सकते हैं, दस प्लस वन लिख सकते हैं, बराबर क्या होगा नहीं पता। तो उन्नीस का मल्टीप्लाई दस से कर दो, कितना हो जाएगा, एक सौ नब्बे हो जाएगा। क्लियर है? इसमें कर दीजिए प्लस वन, कितना मिल जाएगा, एक सौ इक्यानवे हो जाएगा। यही आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई कैसे सॉल्व हो रहा है। कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर देखिए हमें क्या कर दिया है, टू प्लस वन लिख दिया है हमने तीन को। यदि इसमें हो सकता था कि टू माइनस वन भी करना पड़े, कुछ भी करना पड़े दोस्तों, आपको क्या करना है, इसका आंसर लेके आना है। चाहे स्टार की जगह प्लस करिए, चाहे माइनस करिए, चाहे डिवाइड कीजिए, चाहे गुणा कीजिए। क्लियर है। चाहे तीन से छः को डिवाइड कर दो, तीन तीन से छः को डिवाइड करेंगे दो बार जाएगा, दो भी आ सकता है। यहाँ पर कुछ भी दिया जा सकता है, लॉजिक आपको लगाना है। क्लियर है। क्वेश्चन में पहचानना है आपको क्या लॉजिक लग रहा है। क्लियर दोस्तों, यदि क्वेश्चन अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है चौवालीस मल्टीप्लाई बाई पचहत्तर बराबर सेवन फोर फाइव फोर के बराबर दे रखा है। चौंतीस मल्टीप्लाई बाई पैंसठ बराबर सिक्स फोर फाइव थ्री के बराबर दे रखा है। अगला है चौबीस मल्टीप्लाई बाई पचपन बराबर इतने के दे रखा है, तो चौदह मल्टीप्लाई पैंतालीस बराबर क्या होगा। ये क्वेश्चन SSC 2012 में पूछा गया था। क्लियर दोस्तों, लगाइए अपना लॉजिक, क्या लॉजिक लगेगा इसमें। पाँच मिनट वीडियो को रोक लीजिए, खुद से इसका आंसर ढूंढिए, प्रैक्टिस करिए, खुद से इसका आंसर ढूंढिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए इसका आंसर क्या होगा। दोस्तों पहले खुद से करके अपना आंसर निकालिए, बाद में आप मेरा लॉजिक देख लेना कि मैंने कैसे कराया है इसको सॉल्व। क्लियर दोस्तों, पहले रोक के खुद से सॉल्व कीजिए। अब देखिए मेरा इसमें लॉजिक क्या है, यहाँ पर कितना दिया गया है, चौवालीस मल्टीप्लाई बाई पचहत्तर, कितना चौवालीस मल्टीप्लाई बाई पचहत्तर बराबर कितने के है, सेवन फोर फाइव फोर के बराबर है। क्लियर है। अब देखिए एक चीज में समझना क्या है, यहाँ कितना दे रखा है सात, यहाँ कितना दे रखा है सात, यहाँ कितना दे रखा है पाँच, यहाँ कितना दे रखा है पाँच। क्लियर, बात समझ में आ गई। देखिए पहले क्या लिखा है सेवन फोर, ये वाली संख्या लिखी है आपने पहले सेवन, फिर लगा दिया ये वाला फोर। क्लियर है। फिर लगा दिया आपने ये वाला फोर पाँच में। क्लियर दोस्तों, नहीं आया समझ में। देखिए ये वाली संख्या लिखेंगे पहले, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सात है, सात लिख लिया। इसका संबंध किससे है, चार से, तो चार लिख दिया। फिर यहाँ पाँच है तो पाँच लिख दिया। फिर यहाँ पर क्या है चार, तो चार लिख दिया। दूसरा देख लेते हैं उसमें ये लॉजिक हमारा लग पा रहा है या नहीं। कितना दे रखा है चौंतीस मल्टीप्लाई बाई पैंसठ बराबर कितना सिक्स फोर फाइव थ्री। यहाँ पर क्या था, इसका संबंध इससे था, मतलब दूसरी वाली संख्या का संबंध पहले से है, दूसरी वाली का पहले और पहली वाली का दूसरी से। क्लियर है। अब देखिए यहाँ पर मैं बता दूं पहले कितना है यहाँ पर सात, तो सात लिखा गया था। यहाँ पहले छः है तो छः लिखा गया है, और छः का संबंध किससे है, दूसरी वाली संख्या से। यहाँ भी छः का संबंध किससे था, दूसरी वाली का, मतलब छः के बाद चार, पाँच के बाद तीन, सात के बाद चार, पाँच के बाद चार, छः के बाद चार, पाँच के बाद तीन। लॉजिक समझ में आ रहा है दोस्तों। अब देखिए तीसरे में भी इसी लॉजिक को देख लीजिए, चौबीस मल्टीप्लाई बाई पचपन बराबर किसके है, चौवन बावन के। वही करेंगे जो इन तीनों में करते हुए आ रहे हैं, वही यहाँ पर करेंगे। पाँच है, पाँच लिख लिया, फिर इसका संबंध पाँच का किससे है, इससे चार लिख दिया, फिर पाँच है तो फिर से पाँच लिख दिया, पाँच का संबंध किससे है, दो से है तो दो लिख दिया। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई? ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बस आपको पहचानना है क्या लॉजिक लग रहा है। यदि आप Reasoning के सवाल सॉल्व करते हैं या फिर इनकी प्रैक्टिस करते हैं, सीखते हैं, तो आप पहचान लेंगे देख कर ही। अब इसका भी हमें यही करना है। कितना दे रखा है, चौदह मल्टीप्लाई बाई पैंतालीस बराबर क्या आएगा, कर दीजिए। इसका संबंध इससे बना दीजिए, इसका संबंध इससे। पहले क्या आएगा, चार तो चार, चार के बाद क्या आएगा, चार तो चार, फिर क्या आएगा, पाँच तो पाँच, और फिर क्या आएगा, वन तो वन। चौवालीस इक्यावन आपका आंसर हो जाएगा, चौवालीस इक्यावन डी ऑप्शन में दे रखा है। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपकी समझ में आ गया होगा। पहले लिखनी है ये वाली संख्या, लिख दी, फिर लिखनी है ये दूसरी वाली संख्या, लिख दी, फिर ये दूसरी वाली लिखनी है, लिख दी, फिर ये पहले वाली लिखनी है, लिख दी। मतलब इसका संबंध इससे है और इसका संबंध इससे है। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं इसमें क्या लॉजिक लग रहा है आप सबकी समझ में अच्छे तरीके से आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि सिक्स मल्टीप्लाई बाई सेवन बराबर दो, थ्री मल्टीप्लाई फाइव बराबर फाइव और फाइव मल्टीप्लाई बाई एट बराबर जीरो, तब सिक्स मल्टीप्लाई बाई एट बराबर क्या होगा? UPSSSC 2016 में आया था ये क्वेश्चन। क्लियर दोस्तों, देखिए यहाँ पर पहले वाला ले लेते हैं, सिक्स मल्टीप्लाई बाई सेवन बराबर कितना दे रखा है, दो दे रखा है। क्लियर है। अब देखिए सीधा सीधा इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। छः सत्ते कितना होता है दोस्तों, बयालीस होता है। अब बयालीस में इकाई अंक क्या है, दो इकाई अंक है, इसलिए यहाँ पर दो लिया गया है। इकाई अंक दो है इसलिए यहाँ पर दो लिया गया है। यही लॉजिक दूसरे में लगता है या नहीं चेक कर लेते हैं। थ्री मल्टीप्लाई बाई फाइव दिया गया है, बराबर कितना है, फाइव। तीन पंजे कितना होता है, पंद्रह होता है। पंद्रह में इकाई अंक क्या है, पाँच, इसलिए यहाँ पर पाँच लिया गया है। इसमें इकाई अंक दो था, दो लिया गया है, इसके मल्टीप्लाई में इकाई अंक पाँच है, पाँच लिया गया है। चलो तीसरा भी चेक कर लेते हैं। फाइव मल्टीप्लाई बाई एट बराबर जीरो है। पाँच अट्ठे कितना होता है, चालीस। चालीस में इकाई अंक क्या है, जीरो है, इसीलिए यहाँ पर जीरो लिया गया है। क्लियर है। वही लॉजिक आप इसमें लगा दो। छः मल्टीप्लाई बाई आठ बराबर क्या होगा ये पूछा गया। आठ छिंग अड़तालीस होता है, अड़तालीस में इकाई अंक क्या है दोस्तों, आठ आएगा, तो यहाँ पर आठ आएगा ना, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर दोस्तों, मैंने बताया था डिफरेंट डिफरेंट टाइप के लॉजिक इसमें दिए जाते हैं, प्लस माइनस गुणा, इकाई अंक वाला भी देख लिया आपने, इस बार इकाई अंक वाला दिया गया है। क्लियर दोस्तों, उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, यदि three multiply by nine multiply by seven बराबर इतना, Five multiply by four multiply by eight बराबर इतना हो तो one multiply by two multiply by three बराबर क्या होगा? SSC 2013 में आया था ये क्वेश्चन। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, यदि आप देखेंगे ना तो देखकर ही पहचान लेंगे इसमें हो क्या रहा है। क्लियर है? देखिए मैं आपको बता देता हूँ। Three multiply by nine multiply by seven बराबर कितना? Three seven nine. Three seven nine दे रखा है ना, इसके बराबर दे रखा तो कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पहली संख्या क्या है? तीन, और यहाँ पहली संख्या क्या है? तीन है। लिख दी पहली संख्या पहले लिख दी है। क्लियर है? बाद वाली संख्या क्या है? नौ। बाद वाली संख्या यहाँ पर लास्ट में लिख दी गई है, और जो लास्ट वाली संख्या है सात, उसे यहाँ पर बीच में लिख दिया है। पहले वाली पहले, बाद वाली लास्ट में और लास्ट वाली बीच में। क्लियर है? दूसरी में भी यही लॉजिक लगा लेते हैं। पाँच मल्टीप्लाई चार मल्टीप्लाई आठ बराबर कितना? Five eight four. पहले वाली पहले है, दूसरी वाली लास्ट में है और लास्ट वाली बीच में है। क्लियर दोस्तों, बात समझ में आ गई? पहले वाली पहले, दूसरी वाली लास्ट में और लास्ट वाली बीच में। पहले वाली पहले, दूसरी वाली लास्ट में और लास्ट वाली पहले। वही लॉजिक आप इसमें लगा दो ना। अब one multiply by two multiply by three क्या होगा? नहीं पता है तो पहले वाली पहले लिख देंगे, पहले क्या है वन, दूसरी वाली लास्ट में लिख देंगे क्या है दो, और लास्ट बीच में लिख देंगे कितना है तीन। क्लियर? ऐसे ही तो सीरीज बन रही है। पहले वाली पहले, तो हमने पहले वाली पहले लिख दी, बीच वाली कहाँ लिख रही है लास्ट में, तो हमने बीच वाली लास्ट में लिख दी, और लास्ट वाली कहाँ लिख रही है बीच में, तो लास्ट वाली हमने बीच में लिख दी। तो वन थ्री टू आपका सही आंसर आ जाएगा। वन थ्री टू किस ऑप्शन में है? डी ऑप्शन में दे रखा है। यही दोस्तों क्या हो जाएगा, आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि थोड़ा सा टाइम आपको ज़्यादा लगता है, मैं आपको बता दूं, यदि आपको ऐसा लगता है कि ज़्यादा लंबा वीडियो हो रहा है या फिर आपको ऐसा लगता है मैं समझाने में ज़्यादा समय ले रहा हूं, तो यदि आप अभी ज़्यादा समय दे देंगे समझने के लिए तो आगे आपका ही फ़ायदा होगा। थोड़ा समय ज़्यादा लग जाए कोई बात नहीं, लेकिन हमारी समझ में आना चाहिए। एक बार समझ में आ गया तो बार बार हम उसे कर सकते हैं, लेकिन जब समझ में ही नहीं आएगा तो आप कितना भी समय दे दो उसे नहीं कर पाएंगे। लेकिन एक बार आपने समय दे के समझ लिया तो वो समय आपका बेकार नहीं जाएगा कभी। समझ रहे हो दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।